जय श्री हरि। Spiritual gyan में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की Video चातुर्मास को लेकर के है। चातुर्मास आज से शुरू हो गया है। सन 2023 में चातुर्मास 148 दिन का होने वाला है। तो इस चातुर्मास में कौन सी छह गलतियां हमें नहीं करनी है, आइए जान लेते हैं। हिंदू धर्म में सावन, भादो, आश्विन और कार्तिक माह का विशेष महत्व बताया गया है। इन चार महीनों को मिलाकर चातुर्मास बनता है। इस बार चातुर्मास 29 जून से 23 नवंबर तक रहने वाला है। चातुर्मास में कुछ कार्य वर्जित बताए गए हैं, यानी कि जिनको नहीं करना चाहिए, तो इन कार्यों को देवशयनी एकादशी से ही करना नहीं चाहिए। नंबर एक, चातुर्मास में शादी विवाह जैसे मांगलिक कार्य नहीं करने चाहिए, सभी को पता है। इसके साथ ही साथ मुंडन और गृह प्रवेश से भी बचना चाहिए। नंबर दो, चातुर्मास का पहला महीना सावन होता है और सावन में हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन करने से बचना चाहिए। नंबर तीन, चातुर्मास का दूसरा महीना भाद्रपद होता है और भाद्रपद में दही का सेवन नहीं करना चाहिए। नंबर चार, चातुर्मास का तीसरा महीना अश्विन होता है और इसमें दूध और मसूर की दाल जैसी चीज़ों को खाना वर्जित माना गया है। नंबर पाँच, चातुर्मास का चौथा महीना कार्तिक होता है। इसमें लहसुन, प्याज, बैंगन ये सारी चीज़ों को खाना वर्जित माना जाता है। नंबर छः, चातुर्मास में मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए और जहां तक संभव हो ब्रह्मचर्य के नियमों का पालन करना चाहिए। जानकारी अच्छी लगी है तो Video को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इसी तरह से और वीडियोस को देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि मुझे मिलता रहे मोटिवेशन इसी तरह से और वीडियोस को बनाने के लिए और अपलोड करने के लिए। Thanks for watching guys.